Good afternoon everyone. This side Prateek Chaturvedi, welcome all of you on Exampass. उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, सकुशल होंगे, घर पर स्वस्थ होंगे। आ जाइए जल्दी से, आज Pipe and Cistern स्टार्ट कराऊंगा। और जैसे कि हम एक सीरीज कर रहे हैं टाइम एंड वर्क की, इसमें Pipe and Cistern बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ध्यान रखिएगा। Saurabh Singh good afternoon, Nimesh good afternoon, सभी लोग आइए जल्दी से। Swati good afternoon, Swati Gungun good afternoon. जल्दी से आइए सभी लोग। Pipe and Cistern में जितनी प्रॉब्लम होती है आप लोगों को पॉजिटिव और नेगेटिव एफिशिएंसी की, सब कुछ सिखा दूंगा। बस आप लोग वेट एंड वॉच पर बैठे रहेंगे, वीडियो छोड़ के जाओगे मैं भी भग जाऊंगा, ध्यान रखना, ठीक है। आप लोग जितने ज़्यादा क्वेश्चन कराओगे उतना ज़्यादा आपका session चलता है, आपको मालूम होगा। आप भग जाओगे मैं भी भग जाऊंगा, ठीक है। ये यूट्यूब का कंपल्शन है। जीवेश कुमार गुड आफ्टरनून जीवेश, 10 लोग हो जाओ, वीडियो स्टार्ट कर दूंगा मैं, और आते ही session लाइक कर देना अगर Pipe and Cistern समझना है तो। चलिए 8 लोग हो गए, 2 लोग और चाहिए भाई, जल्दी से आ जाओ 2 लोग, फिर session स्टार्ट कराते हैं। Mister Happy good afternoon, mister Happy, जल्दी से आए भाई सभी लोग अगर session स्टार्ट करना है। अच्छे हैं सर, आप कैसे हो? मैं भी बहुत अच्छा हूँ, मैं भी बहुत अच्छा हूँ, थैंक यू निमेश। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज का session Pipe and Cistern। वीडियो कोई बीच में छोड़ के नहीं जाएगा, फिर अच्छे क्वेश्चन आपके समझ में ना आए मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ, ठीक है। चलिए तो Pipe, अच्छा ऊपर चला गया थोड़ा, ठीक है, चलिए थोड़ा नीचे लिखेंगे Pipe and Cistern, यानी जनरली नल एवं टंकी, टंकी यानी हौज। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन कराऊंगा मैं। इसके लिए मैं आपको एक बार बेसिक समझा देता हूं उस चैप्टर का जल्दी से कि ये चैप्टर टाइम एंड वर्क से क्यों थोड़ा सा डिफरेंस है, और मेरे अकॉर्डिंग जो मुझे लगता है कि यार ये टाइम एंड वर्क से टफ चैप्टर है, क्यों? क्योंकि इसमें पॉजिटिव और निगेटिव एफिशिएंसी का बहुत बड़ा प्ले है। टाइम एंड वर्क में क्या होता है, सिंपल पॉजिटिव एफिशिएंसी रहती है। आपने देखा होगा अक्सर लोग टाइम एंड वर्क को करा देते हैं, Pipe and Cistern के अच्छे कॉन्सेप्ट नहीं कराते। और मैं आपको पूरा कराऊंगा Pipe and Cistern, बस आप लोग मौजूद रहेंगे session में और एक दूसरे को बताते रहेंगे हमारे बारे में। तभी मैं क्या करूंगा, मैं भी पॉजिटिव फील करूंगा और आपको भी पॉजिटिव फील कराऊंगा। चलिए वॉइस एक बार आप चेक कर लीजिएगा, वॉइस इज क्लियर और नॉट। देखिए Pipe and Cistern जनरली क्या होता है, यहाँ पे दो टाइप की एफिशिएंसी आती है Pipe की, एक तो आती है पॉजिटिव और एक आती है नेगेटिव।
अच्छे से समझिएगा, आप चाहें तो नोट्स भी बना सकते हैं। देखिए अगर आपको इन्हें बहुत ज़्यादा समय तक अच्छे से समझना है। देखिए जितने भी हमारे इनलेट्स होते हैं, यानी जो भरने का कार्य करेंगे, जैसे इनलेट्स होंगे, है ना, इनलेट्स का मतलब है भरने वाले नल। जो भरने वाले नल होंगे वो अगर हमेशा क्वेश्चन में चालू रहेंगे तो वो पॉजिटिव एफिशिएंसी रखते हैं। यानी जितने भी इनलेट्स होते हैं, इनलेट्स का मतलब भरने वाले Pipe, टैप्स भी कह सकते हैं, ये हमेशा कैसा वर्क करते हैं, पॉजिटिव। और आउट निगेटिव कौन होते हैं, आउटलेट्स जितने भी होते हैं वो निगेटिव होते हैं। आउटलेट्स में क्या-क्या आते हैं, देखिए होल्स आते हैं, ड्रेनेज Pipe आते हैं, ठीक है, ड्रेनेज आते हैं, एम्प्टी Pipe आते हैं, या अगर कोई लीकेज है, लीकेज भी क्या करती है, एक एम्प्टी Pipe का ही काम करती है। तो इनकी एफिशिएंसी कैसी होती है, नेगेटिव। जी के point, good afternoon, good afternoon भाई। तो जितने पॉजिटिव होते हैं वो इनलेट्स होते हैं, और यहाँ पर निगेटिव मैंने बता दिया आउटलेट्स कौन-कौन से होते हैं, होल्स होते हैं, ड्रेनेज Pipe होते हैं, एम्प्टी Pipe होते हैं, लीकेज होते हैं और वेस्ट Pipe भी हो सकते हैं। ये सब निगेटिव वर्क करते हैं। अब सपोज that दोनों एक साथ वर्क करेंगे और पॉजिटिव आया वर्क, तो टैंक क्या होगा, फिल होगा। और अगर दोनों करेंगे साथ और निगेटिव हुआ तो टैंक क्या होगा, एम्प्टी होगा। इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि अगर पॉजिटिव होगा कंबाइंड एफिशिएंसी तो टंकी भरती है, और अगर निगेटिव होगा कंबाइंड एफिशिएंसी तो टंकी क्या होती है, खाली होती है। ये बात आप ध्यान रखिएगा भाई। टाइम एंड वर्क खत्म। यस, टाइम एंड वर्क के कुछ क्वेश्चन रह गए हैं, वो मैं तब कराऊँगा जब मुझे लगेगा कि कराने की नीड है, ठीक है। चलिए, तो आपको समझ में आ गया, ये इसका बेसिक है। Cistern का मतलब आप ध्यान रखिएगा, हिंदी में हौज, और इसे मैं टेक्निकल भाषा यानी देसी इंग्लिश में कहूँगा टैंक। बहुत आसान ये चैप्टर है, लेकिन कब, जब आपको पॉजिटिव और नेगेटिव एफिशिएंसी का प्ले आता है। मैं फिर कह रहा हूँ आपसे, अगर कंबाइंड एफिशिएंसी पॉजिटिव है तो टंकी भरेगी, कंबाइंड एफिशिएंसी निगेटिव है तो टंकी खाली होगी, ठीक है। उम्मीद है क्लियर होगा यहाँ तक सभी को। चलिए फिर आज पहले क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन मैं आपकी स्क्रीन पर पेश करता हूं, आप लोग ट्राई करिएगा। बहुत बेसिक से स्टार्ट कराऊँगा, बिल्कुल जीरो लेवल से। देखिए चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक है, परेशान मत होइएगा। मैं फिर कह रहा हूं, अगर आप परेशान होंगे तो आप गलत जगह हैं, और अगर आप सीखने वाले हैं तो आप सही जगह हैं। पहला क्वेश्चन क्या है देखिए, A pipe can fill a tank in 10 hours and other can empty it in 12 hours. Both the pipes open together in what time tank is filled. देखिए ये पहला क्वेश्चन है। एक नल किसी टंकी को 10 घंटे में भर सकता है, दूसरा नल उस टंकी को 12 घंटे में खाली कर सकता है। अगर दोनों नलों को एक साथ चालू कर दिया जाए तो टंकी कितने समय में भरेगी? बिल्कुल पहला क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन। आपको उम्मीद है आता होगा, लेकिन जिसको नहीं आता उसको सीखने देंगे। मैं हमेशा जीरो लेवल से लेके चलता हूं चीजों को, जिससे उन लोगों को दिक्कत ना हो जिनको मैथ्स में बहुत टफ होता है या मैथ्स उनको डर लगता है मैथ्स से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मिस्टर हैप्पी, सभी के आंसर सही आ रहे हैं, मजा आ रहा है भाई। आओ, जिसको नहीं आता मैं सिखाता हूं, ठीक है। अलीशा, निमेश, स्वाति, जीवेश, सौरभ, मिस्टर हैप्पी, सभी के आपके आंसर सही हैं। आइए देखते हैं सॉल्यूशन। बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। एक नल मैंने उसे ए मान लिया और ये 10 घंटे में भरता है, दूसरा बी इसे प-, 12 घंटे में खाली करता है। तो आपने टंकी कितनी मानी? 60 की। जैसे हम वर्क लेट करते हैं वैसे ही टैंक की कैपेसिटी लेट करेंगे। बस आपको ध्यान क्या रखना है, जो फिलिंग Pipe है उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, प्लस का 6, जो एम्प्टी Pipe है उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, माइनस का 5। ये आप साइन थोड़ा सा ध्यान रखना। भरने वाला नल पॉजिटिव होगा, खाली करने वाला नल क्या होता है, निगेटिव होता है। जब इनको मैं कंबाइन वर्क कराऊंगा तो प्लस वन का वर्क होगा, छह माइनस पांच यानी प्लस का 1, आठ हो गया निमेश, ठीक है। तो टाइम की वैल्यू क्या होगी, सिक्सटी बाय वन, और आंसर आ जाएगा आपका 60 आवर्स। और ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। उम्मीद है यहां तक सभी को समझ में आया होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल फर्स्ट क्वेश्चन था, आसान था। चलिए सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं। मजा आएगा आपको सेशन में, बस बीच में छोड़ के मत जाना, मुझे डिमोटिवेट मत कर देना, ठीक है। चलिए बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करा रहा हूं। Pipe and Cistern का मास्टर बना दूंगा। मास्टर का मतलब एक ऑफिसर। देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, a pipe can fill a tank in 15 hours due to leakage in its bottom, it filled in 20 hours. In what time that leakage will empty half of the tank. चलिए ट्राई करिए जल्दी से इस क्वेश्चन को, हिंदी में पढ़ देता हूँ। एक नल किसी टंकी को 15 घंटे में भर सकता है, लेकिन लीकेज हो जाने के कारण टंकी 20 घंटे में भरी गई। तो हमें बताना है कि वह लीकेज आधी टंकी को कितने समय में खाली कर देगा। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, बिल्कुल जीरो लेवल से चल रहा हूं, मजा आ रहा हो तो भैया लाइक कर देना प्लीज जल्दी से, बार बार नहीं बोलूंगा मैं ये सब चीजें। सौरभ सिंह का आंसर है सेवन, सौरभ आंसर चेक करेंगे। जी के पॉइंट का आंसर है थर्टी। एक दूसरे से कॉम्पीट करिए। अक्षय कौशिक थर्टी, स्वागत है अक्षय। सौरभ साढ़े तीन, अक्षय तीस। एक दूसरे से कंपटीशन की फीलिंग करिए जल्दी से, और सेशन को लाइक कर दिया करो भाई। जीवेश कुमार, स्वाति गौर, मिस्टर हैप्पी, आप सभी का तीस है, ठीक है, देखता हूं मैं सही है या गलत। आइए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। क्या कह रहा है, एक नल किसी टंकी को पंद्रह घंटे में भर सकता था, एक लीकेज हो गई तो लीकेज हमेशा ध्यान रखेंगे एक Pipe की तरह ही काम करती है, अभी बताया था। तो ये बीस घंटे में भरी गई। टंकी कितने की मानी, साठ की। यहां क्षमता हो गई चार और यहां क्षमता हो गई तीन। अब गौर से देखना सौरभ, यहां पर क्षमता है चार और दो नलों की क्षमता है तीन, एक नल की क्षमता है पॉजिटिव फोर, दो नलों की क्षमता है पॉजिटिव थ्री। तो ये कंफर्म हो गया दूसरे Pipe की एफिशिएंसी है माइनस वन, तभी चार में से एक माइनस होगा, क्या निकल के आएगा, तीन निकल के आएगा। अब टंकी खाली करा देते हैं, टंकी लेकिन आधी खाली करानी है तो साठ का आधा कितना होगा, तीस, तीस बटा एक, यानी आंसर क्या हो गया, तीस घंटे। Question solve. उम्मीद है समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया होगा तो लाइक कर देना। अलीशा बहुत बढ़िया अलीशा। और भाई देखो मैं फिर कह रहा हूँ, यूट्यूब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कितने टाइम तक चलवानी है क्लासेस। आप देखते रहोगे मैं पढ़ाता रहूंगा, आप नहीं देखोगे मैं नहीं पढ़ाऊंगा। मैं स्पेशल बनी गया है, आपको मालूम होगा, उसमें एडमिशन हो ही गए हैं। चलिए बहुत बढ़िया, चलिए थर्ड क्वेश्चन पर चलते हैं। मजा लीजिए मजा, कोशिश करूंगा कि दस क्वेश्चन कराऊं मैं आपको, लेकिन ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको दस करने हैं कि पांच करने हैं। जितनी देर तक रहोगे सेशन में दस करा दूंगा। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने आता है। अच्छा एक चीज और आप ये बता दीजिए कि आपको पेन टैब वाली क्लास तो नहीं चाहिए जहां पर क्वेश्चन पहले से प्रिंट हो? कमेंट करके बताइएगा, मैं चेक कर लूंगा आपके कमेंट। तीसरा क्वेश्चन, Two pipes can fill a tank in 1 hour and 75 minute respectively. There is also a waste pipe. If all the pipes open, if all the pipes open together, then tank is full in 50 minute. In what time that waste pipe will take to empty twice of that tank? Sir वही ठीक रहेगा सर, पेंटे वाला बेटर है, बहुत अच्छा, बहुत टाइम बचता है। ठीक है भाई, उसी पर करेंगे कल से क्लास। अब क्वेश्चन पढ़िए, दो नल किसी टंकी को एक घंटा और 75 मिनट में खाली कर सकते हैं, सॉरी भर सकते हैं। एक तीसरा नल वेस्ट Pipe है और अगर तीनों नलों को एक साथ चालू कर दिया जाए तो टंकी 50 मिनट में खाली हो गई। तो आपको बताना है, आपको क्या बताना है कि वह तीसरा नल जो वेस्ट Pipe था वो दुगनी टंकी को कितने समय में खाली कर देगा। चलिए ट्राई करिए और आंसर दीजिए। बीच में छोड़ के जाओगे session में मैं भी भग जाऊंगा, ये ध्यान रखना। अक्षय कौशिक का आंसर है 200। सबसे अलग जीवन कुमार 200। स्वाति गौर, स्वाति उम्मीद है समझ में आ रहा होगा सभी लोगों को और मजा आ रहा होगा। बेटा एकदम ऑफिसर बना दूंगा, बस आप लोगों को तैयार रहना है, चीजों को पढ़ना है अच्छे से। जीवेश कुमार 200। सौरभ सिंह आंसर कहाँ है? और भैया session को like कर दिया करो, एटलीस्ट जितने लोग देख रहे हो उतने तो like कर दिया करो। अब मैं कोई वो बड़ा यूट्यूबर तो हूं नहीं, कहूंगा पेन मार के फेंको, हैं। चलिए चलिए चलिए, चलते हैं चलते हैं क्वेश्चन की ओर। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, 200 मिनट, बहुत बढ़िया, जिसका भी आंसर है सौरभ सिंह, स्वाति गौर, यस सर। चलिए आइए, दो नल मैं ए और बी मान लेता हूं उनको, जो टंकी को एक घंटा, अब देखो एक घंटे का मतलब मैं उसे 60 मिनट कह दूंगा पहले ही, बी 75 मिनट है, और अगर इनके साथ एक तीसरा नल यानी ए बी सी हो गए तो टंकी 50 मिनट में भर गई। तो मैंने सबसे पहले तो इन सबको मिनट्स में चेंज कर दिया। 60, 75 और 50 का कॉमन मल्टीपल बैठाओगे कितना आएगा, 300।
इसकी एफिशिएंसी आ गई पाँच, इसकी आ गई प्लस के चार और इसकी आ गई प्लस के छह। अब गौर से देखना सभी लोग, दो नलों की क्षमता ए और बी की कितनी है? प्लस के नाइन, और तीन नलों की क्षमता कितनी है? प्लस के छह। यही चीजों को समझिए, दो लोगों के पास नौ रुपए हैं और तीन लोगों के पास छह रुपए हैं, इसका मतलब तीसरा व्यक्ति क्या है? चोर है। और भैया अगर चोर है तो बच के रहेगा, पुलिस से एनकाउंटर चालू है, पुलिस का विकास दुबे की गिरफ्तारी हो चुकी है। अगर आपको नहीं मालूम है तो मैं बता देता हूं, पुलिस ने पकड़ लिया है। तो दो लोगों के पास नौ है यूनिट और तीन लोगों के पास छह है, इसका मतलब जो तीसरा व्यक्ति है उसकी एफिशिएंसी है माइनस के तीन, उसकी एफिशिएंसी कितनी है? माइनस का तीन। इससे टंकी को दुगना खाली कराना है, तो तीन सौ की एक टंकी थी, दुगनी टंकी हो जाएगी छह सौ की, और ये तीन वाला खाली करने जाएगा तो आंसर ले लेगा दो सौ मिनट। उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। सरेंडर है सर, हाँ भाई सौरभ सिंह सरेंडर है, बच गया है, नहीं तो ठोको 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 चल रहा है यूपी में। क्लियर है या नहीं जल्दी से बताएँ, क्वेश्चन नंबर फोर्थ लेके आता हूं आपके लिए। क्लियर है कि नहीं जल्दी से बताओ। क्लियर निमेश, बहुत बढ़िया। सेशन को लाइक करते रहना भाई। अक्षय कौशिक सर आज इंग्लिश की क्लास नहीं हुई। हाँ भाई आज विनय सर की थोड़ी सी तबीयत खराब है, ही सम सफरिंग फ्रॉम फीवर, तो फीवर की वजह से वो घर पर हैं अभी, आज नहीं आए हैं। ठीक है, क्योंकि आपको मालूम है इस वक्त छोटा सा भी फीवर है तो सबको डर लगने लगता है, कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन है जहां, है ना। चलिए next question, question number fourth. चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर से थोड़ा सा ड्रामा चालू होगा। ये तो हो गए बच्चों वाले क्वेश्चन। आइए क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर चलते हैं। Three pipes can fill a tank in 12 hours. Three pipes can fill a tank in 12 hours. First two pipes can fill the tank in 15 hours, sorry, in 10 hours and 15 hours respectively. How does the third pipe works. चलिए जल्दी से करिए इस क्वेश्चन को। आज पढ़ने में मजा आ रहा है भाई, मजा आएगा ही आएगा। आप लोग देखोगे तो मेरे को मजा आएगा, आप लोग रहोगे तो मुझे मजा आएगा, आप लोग भग जाओगे तो मैं भी भग जाऊंगा जादू की तरह। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। तीन नल किसी टंकी को बारह घंटे में भर सकते हैं, पहले दो नल टंकी को दस व पंद्रह घंटे में भरते हैं, तो हमें बताना है तीसरा नल किस प्रकार कार्य करेगा, यानी अगर वो भरेगा तो कितने समय में या खाली करेगा तो कितने समय में। और भैया अठारह लोग देख रहे हैं तो अठारह लाइक तो बनते हैं, ठोको ताली। कोशिश करूंगा आज का सेशन एक बजे तक चले, लेकिन it is all up to you. आप रहोगे एक बजे तक चलेगा, आप रहोगे दो बजे तक रहेगा, आप भग जाओगे, हम भी ध्यान रखना। आंसर बताओ भाई, आंसर। और जो लोग नए हैं Exampass पर भैया वो आज ही सब्सक्राइब कर लें चैनल को। अक्षय कौशिक कह रहे हैं कि एमटी करेगा बारह घंटे में, ठीक है अक्षय, देखते हैं। आउटलेट्स है शालिनी, आउटलेट्स है, ठीक है। अलीशा ट्वेल्व आवर्स एमटी, सबसे अलग Jeevan Kumar twelve hours, Nimesh minus five, Saurabh Singh in five hours, okay देखते हैं, विल सी द आंसर। तीन नल मान लिया कि वो एबीसी थे, बारह घंटे में भर रहे थे, एक भर रहा था दस घंटे में, बी भर रहा था पंद्रह घंटे में। टंकी बैठा दी साठ की, यहां आ गया प्लस का कितना पांच, यहां आ गया प्लस का छह और यहां आ गया प्लस का चार। अब ढंग से देखिएगा इस क्वेश्चन को, दो नलों की क्षमता कितनी है दस है और तीन नलों की क्षमता कितनी है प्लस के पांच। ढंग से समझिए, ये कॉन्सेप्ट बार बार मैं सिखा रहा हूं। दो नलों की क्षमता है प्लस के दस, तीन नलों की क्षमता है प्लस के फाइव, इसका मतलब जो तीसरा नल है वो माइनस फाइव ही करेगा, तभी दस में माइनस का फाइव प्लस होगा तो पांच आ जाएगा। अच्छा, अगर ये माइनस का फाइव है तो आपको मालूम है एम्प्टी करता है ये, तो ये तो हो गया कि एम्प्टी करेगा, तो एम्प्टी टाइम निकाल देते हैं साठ बटे पाँच, यानी आंसर हो गया बारह। ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। पाँच is the efficiency is negative. Yes Alisha बिल्कुल सही कह रही हैं आप, अल-, अ, इसकी जो एफिशिएंसी है वो नेगेटिव आएगी। और भैया मजा आ रहा है सेशन में, लाइक ठोको। तो आपको समझ में आ गया होगा तीसरा नल कैसा है, खाली करने वाला नल है, जो तीसरा नल क्या है खाली कर देगा टंकी को बारह घंटे में। चलिए चेक करिए, अब चेक करिए, चेक करिए, क्लियर है? अब उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। If both the pipe, if both the pipe open together after what time of starting pipe B should be closed so the tank is filled in 18 minute. Question आपके सामने है कि दो नल किसी टंकी को 24 व 32 मिनट में भर सकते हैं। हमें बताना है कि दूसरे नल को यानी Pipe बी को, two pipes A and B लिख लेना, A and B, pipe B को कब बंद कर दिया जाए जिससे कि टंकी 18 मिनट में भर जाए। जल्दी से आंसर दीजिए, गिव आंसर फास्ट, जल्दी से दीजिए आंसर, आंसर, आंसर। ये कॉन्सेप्ट मैंने टाइम एंड वर्क में सिखाया था।
और भैया session को लाइक करना ना भूलें, जल्दी से लाइक कर दें। लाइक करने में कंजूसी कैसी, पैसे लग रहे हैं क्या उसके? जी के पॉइंट आठ मिनट, ठीक है, जी के पॉइंट चेक करते हैं। बाकी लोग, सौरभ आठ मिनट, बहुत बढ़िया। अंकित, स्वाति, बहुत बढ़िया, सही है आंसर। अक्षय कौशिक आठ मिनट, सही है अक्षय। चलिए चेक करते हैं। 24 और 32 मिनट में भर रहे थे तो यहाँ पर आपने 96 माना, इसकी एफिशिएंसी हो गई चार और इसकी हो गई तीन, इसकी हो गई चार और इसकी हो गई तीन। अब क्वेश्चन में लिखा है कि बी को बंद करना है जिससे टंकी 18 मिनट में भर जाए। ढंग से सोचिए, Pipe बी को बंद करना है और टंकी 18 मिनट में भर जाए। यार तो जो Pipe ए है, जो Pipe ए है वो तो बंद नहीं होगा, वो तो अपने 18 मिनट कार्य करेगा। तो 18 मिनट में कितना करेगा? बहत्तर, यानी बाकी का 96 में से बहत्तर, 24 किसने किया? बी ने किया। अब एक मिनट में तीन करता है तो 24 करने के लिए कितना टाइम दोगे इसको? आठ मिनट, यानी ये आठ मिनट कार्य करेगा, उसके बाद नहीं करेगा। इसका मतलब आठ मिनट बाद ये क्या हो जाएगा? बंद हो जाएगा। क्लियर हुआ या नहीं? कमेंट करके जल्दी से बताइए क्लियर है या नहीं। अगला क्वेश्चन लेके आते हैं आपके लिए। क्लियर हो गया सभी का? और भैया जो लोग नए आ रहे हैं आज ही Exampass को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कल की आपको वीडियो मिलती रहे। मैं डेली फेसबुक पर अपडेट करता रहता हूं और फेसबुक पर आप चाहें तो मुझसे जुड़ सकते हैं प्रतीक चतुर्वेदी के नाम से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेके आते हैं, question number six. Question number six लेके आते हैं। चलिए देखिए मजा आएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स में। थ्री, ये एसएससी मेंस में पूछा गया question, A B and C. और आप यकीन मानना अगर आपको समझ में आ गया तो थर्टी सेकंड में आंसर आ जाएगा। Can fill a tank in six hours after working two hours together After working 2 hours together, pipe C is closed and A and B fill the remaining tank in 8 hours. In what time pipe C will fill the tank? देखो इतना सरल सा क्वेश्चन मेंस में पूछा गया है। क्वेश्चन क्या है? तीन नल किसी टंकी को एबीसी 6 घंटे में भर सकते हैं। एक साथ 2 घंटे कार्य करने के बाद सी को बंद कर दिया जाता है। ए और बी टंकी को, रिमेनिंग टंकी को 8 घंटे में भर देते हैं। तो हमें बताना है सी इस टंकी को कितने समय में भरेगा। जल्दी से ट्राई करिए। उम्मीद है कि आप सभी लोग फ्यूचर के inspector, officer, bank PO, railway में अधिकारी हैं। रेलवे में जॉब लगे तो Prateek Sir को ध्यान रखना भैया, एक आध पास दे दिया करना। आंसर, आंसर जी के पॉइंट 16, सौरभ सिंह 4, ठीक है। जी के point, let me check the answer. Ankit Sharma is saying 12, G के पॉइंट 16, जी के point, okay I get your answer, that is a 16, okay from your side. भाई लाइक करते रहो session को, और अगर नए हो तो subscribe करो Exampass को। चलिए क्या कह रहा है, तीन नल एबीसी किसी टंकी को 6 घंटे में भरते हैं, क्योंकि एक साथ और कोई नहीं आया तो मैंने टंकी को 6 का मान लिया, तो इनकी कंबाइंड एफिशिएंसी कितनी हो गई 1। इनकी कंबाइंड एफिशिएंसी कितनी हो गई 1। अब क्वेश्चन को पढ़िए, क्वेश्चन क्या कह रहा है, 2 घंटे एक साथ करने के बाद, एक साथ कार्य करने के बाद 2 घंटे के, अगर इन्होंने 2 घंटे एक साथ कार्य किया है, 2 घंटे एक साथ कार्य किया तो एक की एफिशिएंसी से 2 घंटे में कितना कार्य कर देंगे, 2। 6 में से 2 हो गया, बचा हुआ कितना, 4। ये ए और बी ने कितने समय में किया, ढंग से देखना, A and B in 8 hours, 8 घंटे में 4, यानी 1 घंटे में कितना किया होगा, फोर बाई एट यानी वन बाई टू। अगर इन्होंने 1 घंटे में किसने, ए और बी ने कितना कार्य किया है, ए और बी ने 1 घंटे में वन बाई टू किया है, यानी ये इनकी एफिशिएंसी है। और अगर ए और बी की एफिशिएंसी है हाफ और इनकी कंबाइंड एफिशिएंसी कितनी है 1, तो एफिशिएंसी ऑफ सी क्या होगी, 1 माइनस हाफ यानी वन बाई टू होगी। इससे टंकी भरवा देते हैं, 6 टू, आंसर बारह। बच्चों बारह आ रहा है इसका आंसर, जिनका सिक्सटीन था एक बार चेक कर लेना भाई, आंसर बारह है। सबसे अलग Jeevan Kumar, congratulation Jeevan Kumar. Saurabh Singh, mister happy check कर लीजिएगा अपना आंसर। जीके पॉइंट अपना आंसर चेक कर लीजिएगा। अंकित आपका आंसर सही है। अक्षय कौशिक आंसर सही है। और भैया सेशन को लाइक कर दो, बार बार क्यों बुलवा रहे हो। स्वाति गौर बहुत बढ़िया स्वाति, उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। निमेश बहुत बढ़िया, कॉन्फिडेंस डेवलप हो रहा है कि नहीं आप लोगों का, जिनको मैथ्स से डर लगता था? आप ही वो लोग थे जो कहते थे सर मैथ्स से डर लगता है, भले ही आप पंद्रह बीस देखते हैं लेकिन कोई बात नहीं, आप ही सीखने की कोशिश करिए। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा टफ लेके आ रहा हूं, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया। Question number seven of today's class, देखते रहिएगा, सेशन को छोड़ के मत जाइएगा। अब टफ क्वेश्चन स्टार्ट कर रहा हूं मैं यहां से, और उम्मीद है टफ क्वेश्चन में भी कुछ ना कुछ सीखे मिलेगा। यस सर, इजी लग रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, यही आपका प्यार है जो मुझे चाहिए भाई। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, और कुछ नहीं चाहिए एक टीचर के लिए, हमेशा यही होता है कि स्टूडेंट सीख रहे हैं कि नहीं उससे। देखिए क्या है, A and B can fill a tank in 12 and 15 minutes respectively. 12 and 15 minutes respectively. आपने सिखाया sir, I calculated all question in my mind without pen और कॉपी। यस, यही करना है भाई, यही सीखना है आपको। 12 and 15 minutes respectively and C can empty it in 6 minute. A and B open for, for first, first 5 minutes, then pipe C is also open with A and B. In what time the tank is emptied after starting All the pipes. देखिए बढ़िया क्वेश्चन है एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या कह रहा है, दो नल ए तथा बी किसी टंकी को 12 व 15 मिनट में भर सकते हैं, तीसरा नल सी इसे 6 मिनट में खाली कर सकता है। ए और बी को पहले 5 मिनट के लिए चालू किया गया, फिर सी भी इसके साथ चालू हो गया। फिर हमें बताना है कि टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी सभी नलों के चालू होने के बाद। अंकित शर्मा 45, शालिनी 15। और भैया जो लोग नए आए हैं प्लीज सेशन को लाइक कर दिया करो भाई। ऐसे करके बोलूं क्या, ऐसे नहीं ना भाई। यही जो देखिए आप you are not paying air anything, ये जो आपका जो वॉचिंग है, जो आप देख रहे हो, जो आप लाइक कर रहे हो, जो आप सब्सक्राइब कर रहे हो, यही मेरे लिए एक पूंजी है, है ना। और तो हम कुछ आपसे डिमांड कर नहीं रहे यहाँ पे यूट्यूब पर। मैं तो ये भी नहीं कहता कि आप शेयर वेयर ज़्यादा करो, ठीक है, लेकिन एटलीस्ट लाइक तो कर दिया करो यार जो लोग देखते हैं। बहुत बढ़िया स्वाति, बहुत बढ़िया मिस्टर हैप्पी 15। अब देखो 15 में भी कंफ्यूजन और 45, दो आंसर आ सकते हैं। कर दिया लाइक, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया अंकित शर्मा, बहुत बढ़िया। सबसे अलग जीवन कुमार, गुनगुन। एक बार सभी को आंसर रीचेक करना पड़ेगा जिनका 15 आ रहा है। मिस्टर हैप्पी एक बार चेक करना, रुके रहना मैं सिखा दूंगा। अलीशा रुके रहना मैं सिखा दूंगा, आपको आंसर सही आ जाएगा। देखो फिर बिल्कुल बेसिक से ही स्टार्ट किया, जैसे हम बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं वैसे ही चीजों को टफ बना रहे हैं। जी के पॉइंट पंद्रह, सभी को थोड़ा सा थिंक अगेन। आइए चलते हैं। दो नल थे भाई ए और बी। भाई सेशन में मजा आ रहा है कि नहीं ये बता देना। मजा आ रहा है, बहुत बढ़िया। बारह पंद्रह और तीसरा छः, तो यहां पर आपने साठ माना होगा, उम्मीद है। यहां हो गया होगा प्लस का पांच, यहां होगा प्लस का चार और यहां हो गया होगा माइनस का दस। अच्छे से समझिएगा भाई, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे से समझिएगा। पांच हो गया प्लस का, ये हो गया प्लस का चार, ये हो गया माइनस का दस। ढंग से, ढंग से समझिएगा, ढंग से। अब क्या कह रहा है, पहले दो नल यानी पांच और चार यानी नौ वाले नलों को आपने पांच मिनट तक चालू किया, तो यार एक मिनट में नौ करते हैं तो पांच मिनट में कितना करेंगे, पैंतालीस। बहुत अच्छे से समझिएगा, जहां आवश्यकता है स्लो पढ़ाने की वहां स्लो भी पढ़ाएंगे, ठीक है। दो नल थे, पांच और चार वाले पॉजिटिव वर्क करते थे नौ, तो नौ इंटू पांच मिनट आंसर क्या हो गया, यहां तक हो गया कि पैंतालीस यूनिट टंकी में पानी आ चुका है। ढंग से समझिएगा। अब अगर आपने इसके साथ इसके साथ इसको भी चालू कर दिया तो टंकी में माइनस वन की एफिशिएंसी हो गई।
इस चीज को ढंग से समझिए जिनका 15 आया था आंसर, ठीक है। देखो 45 यूनिट टंकी में पानी पहुँच चुका है। आप एक बात सोचो, जैसे अगर आप एक टैंक डेवलप करते हो, ठीक है, मार्कर हमारा थोड़ा सा कम चल रहा है ये, कोई बात नहीं। आप सपोज करो एक टंकी है ये, इसमें आप पानी डालते हो और अभी 5 मिनट में आपका 45 यूनिट पानी आ चुका है। 5 मिनट में 45 यूनिट पानी आ चुका है आपका। लेकिन अब जो टंकी में जो दो नल थे, एक ए था और एक बी था, इसके साथ एक सी ऐसा चालू हो गया जो खाली कर रहा है, और खाली कितना कर रहा है, तीनों की कंबाइंड एफिशिएंसी है माइनस वन, तीनों की कंबाइंड एफिशिएंसी है माइनस वन। तो वो जितना पानी है टंकी में इसी को तो खाली करता रहेगा, करता रहेगा और टंकी को खाली कर देगा। यानी टंकी को खाली करने के लिए कितना पानी हटाना है, 45, और एफिशिएंसी 1 है, तो आंसर होगा 45 मिनट। ढंग से देखिएगा क्वेश्चन, जिनका आंसर 15 था वो ढंग से विजुलाइज करके भी मैंने बता दिया, पहले 45 था उसको ही खाली करना है। और उसने कहा भी था सभी के स्टार्ट होने के बाद, तो सभी कब स्टार्ट होंगे, जब सी स्टार्ट होगा, राइट। समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया हो तो कमेंट करके बताइए क्लियर है या नहीं। अगला क्वेश्चन इससे भी टफ लेके आऊँगा भाई। अभी कोई एक बच्चा देख रहा है जिसने अभी तक लाइक नहीं किया सेशन को, भैया लाइक कर दो प्लीज। काहे हाथ जुड़वाना चाह रहे हो क्या कि गाना सुनाऊं कोई? गुमनाम है कोई, बदनाम है कोई। चलिए अगला क्वेश्चन क्लियर, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, मजा आ रहा, मजा आना चाहिए सभी को, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आइए क्वेश्चन नंबर 8 पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन इससे भी टफ है, ठीक है। गाना भी सुनाई दीजिए सर, सुनाएँगे भाई किसी दिन, एक बार जिस दिन यहाँ 50-100 लोग देखने लगेंगे तो गाना भी सुना देंगे। एक मैंने देखा था, एक मैथमेटिशियन था, वो अपनी क्लास की स्टार्टिंग ही गाने से करता था। अच्छा है, बढ़िया है, बिहार में है एक, है ना। वो जब भी क्लास में आता है तो ऐसे ही बोलते, जैसे क्लास में फ्रेम में आएगा तो पहले गाना गुनाएगा कोई, फिर उसके बाद मैथ्स पढ़ाता है, ठीक है, अच्छी बात है, जैसे आप ऑडियंस को एंगेज कर सकते हैं, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन क्या है, 3 टैप्स। अब देखो टैप्स कह दिया, टैप्स से कंफ्यूज मत हो जाना, ये भी Pipe ही होता है। सर एल्जेब्रा की क्लास, हाँ वो भी होगी नेक्स्ट मंडे से। 3 taps A B and C can fill a tank in 12 hours, comma 15 hours, 12 hours, 15 hours and 20 hours respectively. 12 hours, 15 hours and 20 hours respectively. First pipe open at 7 a.m., second at 10 a.m. and third at 11 a.m. At what time tank will be filled? चलिए भाई ट्राई करिए क्वेश्चन को। क्या कह रहा है क्वेश्चन कि एबीसी किसी टंकी को 12, 15 व 20 घंटे में भर सकते थे। पहला नल 7 बजे सुबह के चला है, दूसरा नल 10 बजे सुबह के चला है, तीसरा नल 11 बजे सुबह के चला है। तो हमें बताना टंकी कितने बजे भरेगी। कितने बजे का मतलब घड़ी का समय, घड़ी में उस टाइम कितना बज रहा होगा। ट्राई करिए, 30 सेकंड है आपके पास। यस, सौरभ सिंह का आंसर आया है, स्वाति, जीवेश कुमार, सब लोग भाई एट what time है तो पीएम और एएम जरूर लगाएँगे, ठीक है। जी के पॉइंट 1 बजे, ओके, जी के चेक करते हैं। चलिए आइए क्वेश्चन पर चलते हैं, सॉल्यूशन देखते हैं क्या है क्वेश्चन का। ढंग से समझिएगा भाई, ढंग से समझिएगा, किसी का कोई भी गलत आंसर ना आए इसलिए मैं बता रहा हूं। 2 पी एम शालिनी, बहुत बढ़िया है ना। देखिए ढंग से, और मैं हमेशा कहता हूं कॉपी पेन के साथ बैठा करो। और देखो इतने लोग रहोगे ना, सेम एनर्जी मेरे अंदर हमेशा रहेगी। तुम लोग कम हो जाते हो तो मैं डिमोटिवेट हो जाता हूँ, यार मास्टर साहब तुम बहुत बेकार पढ़ा रहे हो, ठीक है। चलो, दो नल थे 12, 15 और 20 घंटे में, तो 12, 15, 20 ये तो मालूम होगा। कैपेसिटी 60 मान ली, यहाँ हो गया प्लस के 5, यहाँ हो गया प्लस के 4, यहाँ हो गया प्लस के 6, सॉरी क्या कर रहा हूं मैं, प्लस का 3। ढंग से समझिएगा, एकदम ढंग से समझिएगा।
एक पाँच भर रहा है, एक चार भर रहा है और एक कितना भर रहा है, तीन। अब क्वेश्चन में क्या लिखा है कि पहला नल सात बजे, दूसरा नल दस बजे, तीसरा नल ग्यारह बजे। अपने दिमाग से एनालाइज करिए, पहला सात, दूसरा दस, तीसरा ग्यारह, यानी ग्यारह बजे के बाद, ढंग से मेरे वर्ड्स को ध्यान में सुनिएगा, ग्यारह बजे के बाद सारे नल एक साथ कार्य करेंगे, यानी जितने भी टैप्स थे वो आफ्टर 11 ए एम वो क्या होंगे, एक साथ कार्य करना स्टार्ट कर देंगे। यानी पहला नल सेवन टू इलेवन अकेले चलेगा, दूसरा नल टेन टू इलेवन अकेले चलेगा और फिर इलेवन के बाद तीनों एक साथ कार्य करेंगे। ये बात ध्यान रखिएगा। आओ पहले नल को यानी ए को मैं बहुत अच्छे से समझाऊंगा, सेवन ए एम से लेके to ten A M, sorry eleven A M, यानी चार घंटे हो गए और पाँच की एफिशिएंसी से चार घंटे में कितना वर्क हो गया, बीस। जो बी है, यहाँ मैं नाम देता हूँ ए बी और सी, जो बी है वो क्या कर रहा है, टेन ए एम से इलेवन ए एम अकेले चल रहा है। ये आप ओरल भी कर सकते हैं, लेकिन मैं सिखा इसलिए रहा हूं कि आपको बाद में ओरल भी कर लेना है। तो आपने देखा ग्यारह बजे तक टंकी में चौबीस यूनिट पानी चला गया, साठ की टंकी थी, चौबीस यूनिट पानी जा चुका है, यानी टंकी जो लेफ्ट हो गई वो रह गई छत्तीस की। और अब इसे तीनों भरेंगे, यानी ए बी सी तीनों एक साथ हो गए। छत्तीस को जब ये पाँच चार नौ और तीन बारह वाले भरेंगे तो कितना घंटा लेंगे, तीन घंटा। और तीन घंटे कब, ग्यारह बजे के बाद तीन घंटे घड़ी में आप सभी की पूरे इंडिया की घड़ी क्या पूरे वर्ल्ड की घड़ी में दो बजते हैं। मिस्टर हैप्पी भाई एक बार आंसर चेक कर लेना, टू पी एम है आंसर। ग्यारह बजे के बाद सारे नल एक साथ स्टार्ट हो गए और जब वो सारे नल एक साथ स्टार्ट हो गए तो क्या हुआ, क्या हुआ कि उसने जो रिमेनिंग टंकी थी उनको भर दिया। चलिए आंसर बताइए, समझ में आया या नहीं आया, जल्दी से जल्दी से आंसर बताइए, क्लियर हुआ कि नहीं? और छोड़ के मत भग जाना, मैं फिर कह रहा हूं आप भगे मैं भी जादू हो जाऊंगा, ठीक है। समझ में आ रहा है? लोग अपना नाम बना रहे हैं, मैं भी अपना नाम सोच रहा हूं जादू सर रख लूं, नया नाम जादू सर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्लियर है कि नहीं कमेंट करके बताइए। क्लियर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया निमेश, बहुत बढ़िया। नाइन्थ क्वेश्चन पर चलते हैं, आइए नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं क्या है बच्चों। देखिए ढंग से पढ़िएगा, ढंग से ढंग से ढंग से। नाइन्थ और एक और है टेंथ, नाइन्थ पर ही बेस टेंथ है, टेंथ थोड़ा सा टफ है, ठीक है। तो आप टेंथ क्वेश्चन तक पढ़िएगा, फिर मैं खुद ही छोड़ दूंगा। सर हम मिस्टर इंडिया नहीं बनना, ओके ओके ओके, ठीक है। तो नाइन्थ क्वेश्चन मैं कराऊंगा और टेंथ इससे भी टफ है, वो मेंस का क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप टेंथ क्वेश्चन तक रहिएगा वीडियो में, उसके बाद आपको लगे जाना है तो चले जाइएगा। टेंथ क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले नाइन्थ सीख लीजिए, फिर टेंथ इससे भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए क्या है, two pipes A and B, two pipes A and B takes 16 hours and 25 hours more than when they work together to fill a tank. In what time, in what time first pipe will fill the tank? चलिए ट्राई करिए जल्दी से क्वेश्चन। मजा आ गया सर क्लास में, भाई मजा ही आएगा, आप लोग बैठे रहा करो बस, आप लोग भग जाते हो। देखो फिर अगला नाम जादू रख दूँगा मैं, या तो अपना या आपका। चलो इस क्वेश्चन को ट्राई करो, मैं हिंदी में बताता हूँ। ए और बी दो नल हैं जो कि जब वो एक साथ कार्य करते हैं तो इंडिविजुअली वो 16 और 25 घंटे ज्यादा लेते हैं उस एक साथ कार्य करने से। तो आपको बताना पहला नल टंकी को कितने समय में भरेगा, जल्दी बताइए। इसके बाद एक क्वेश्चन और है आज की क्लास में, टेंथ क्वेश्चन, वो बहुत टफ है, वो भी सीख के जाना, ठीक है। चलिए answer, answer please. Saurabh, Swati, Jeevesh Kumar, Ankit Sharma, mister happy, G K point, Gungun, Ankit, answer दीजिए। शालिनी आंसर दीजिए। आंसर, आंसर क्या है, जल्दी से आंसर दीजिए भाई, बताइए क्या आंसर है। एक और क्वेश्चन रह गया आज की वीडियो के लिए और मुझे बहुत मजा आ जाएगा, आप उस क्वेश्चन तक टिके रहना, ठीक है। चलिए, नहीं आ रहा सर, कोई बात नहीं, नहीं आ रहा तो भाई अच्छे क्वेश्चन भी सिखाऊँगा ना तब, जब आप वेट लास्ट तक रहोगे। अब आप बीच में भग जाते हैं कुछ लोग, भग जाओ, लेकिन हमें तो लास्ट तक रहना। कोई बात नहीं Shalini, I am going to discuss the question. देखो पहले क्वेश्चन की लैंग्वेज समझा देता हूं मैं, सर फंस गया इसमें, ठीक है, कोई बात नहीं सौरभ, मैं करा रहा हूँ। देखो पहले लैंग्वेज समझना इस क्वेश्चन की, बहुत इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है। आप अगर इस क्वेश्चन को ढंग से समझोगे ना तो यकीन मानना टेंथ क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा। मैं फिर कह रहा हूं बहुत हो जाएगा आसान, बहुत आंसर हो जाएगा आसान हो जाएगा टेंथ क्वेश्चन, जो कि बहुत टफ क्वेश्चन है, ठीक है। यहां तो दो नल है, वहां तीन नल का कंपैरिजन होता है, ठीक है। क्या कह रहा है, दो नल हैं ए और बी, ये अकेले अकेले कार्य कर रहे हैं और जब ये एक साथ कार्य करते हैं, क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ लो, ये जब अकेले अकेले कार्य कर रहे हैं तो उसका कंपैरिजन किससे है, उनके एक साथ कार्य करने से। मान लेते हैं यहाँ पर टी आवर्स लेता है, तो जो ए Pipe है वो कितना लेता है, टी प्लस सिक्सटीन, ऐसे था क्वेश्चन, और ये लेता है टी प्लस ट्वेंटी फाइव।
ढंग से समझना बच्चों क्वेश्चन, मैं फिर कह रहा हूं इसी क्वेश्चन से आप टेंथ क्वेश्चन कर पाएंगे, इसी क्वेश्चन की वजह से आप टेंथ क्वेश्चन करवाएंगे जो अगला मैं करवाऊंगा। क्या कह रहा है कि अगर ए और बी टी घंटे लेते हैं, ए और बी कितने लेते हैं, टी घंटे लेते हैं, तो ए उससे 16 घंटे ज़्यादा लेता है टी से, तो टी प्लस सोलह हो गया, और बी कितना लेता है 25 घंटे ज़्यादा, तो टी प्लस पच्चीस हो गया। आपको टाइम एंड वर्क में ध्यान होगा, मैंने कहा था इस क्वेश्चन को करने का जो तरीका है वो क्या होता है, one upon T plus sixteen plus one upon T plus twenty five बराबर वन अपॉन टी। मैंने कहा था क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। टाइम एंड वर्क में आपको ध्यान होगा मैंने कराया था ए का कंपैरिजन ए और बी से, बी का कंपैरिजन ए और बी से, तो आपको ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं बनानी है, यहां पर आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं बनानी है, मैं फिर कह रहा हूं क्वाड्रेटिक नहीं बनानी है। आपने क्या करना है, देखो यहां समझ लो, जब भी, जब भी, जब भी का मतलब पूरे टाइम एंड वर्क में, Pipe and Cistern में और टाइम एंड डिस्टेंस में, जब भी ए का कंपैरिजन ए और बी से हो, बी का कंपैरिजन ए और बी से हो, यानी इंडिविजुअल के कंपैरिजन, ढंग से समझिएगा, इंडिविजुअल के कंपैरिजन किससे हो जाए, टोटल के उनके वर्क से हो जाएं, तो सिंपल जो टी की वैल्यू होती है वो क्या निकलती है। यानी जब आप इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, हेलो प्रतीक भाई बहुत लेट हो गया, जब आप इनको सॉल्व करोगे तो लास्ट स्टेप क्या आएगा, टी की वैल्यू सिखा रहा हूं। टी का मतलब ए और बी का टाइम, टी का मतलब ए और बी का टाइम क्या होता है, अंडर रूट में जो उनके एक्स्ट्रा डे हैं, यानी सिक्सटीन इंटू ट्वेंटी फाइव। तो टी की वैल्यू क्या आ गई, चार बार पांच बार बीस। अब कुछ लोगों ने बीस आंसर का, ये गलत है बच्चे, क्योंकि उसने ए का आंसर पूछा है। तो टी की वैल्यू बीस है, बीस में सोलह जोड़ोगे तो यहां पर कितनी आएगी, ए का आंसर आएगा छत्तीस घंटे। ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। नमस्ते भाई, समझ में आया? अब देखो ये स्टेप कैसे बना, मैं वो भी समझा देता हूं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनी कैसे, जिससे आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। देखो अभी मैंने ये बताया था, ये तो हो गया आंसर, मैं एक बार जस्टिफाई कर दे रहा हूं जिससे आप रटे नहीं, ठीक है, जिससे आप रटे नहीं इसको, क्या कि one upon T plus sixteen plus one upon T plus twenty five बराबर वन अपॉन टी के। तो आप एलसीएम लोगे, यहाँ क्या होगा, T plus sixteen into T plus twenty five, और यहाँ होगा T plus twenty five plus T plus twenty sixteen बराबर वन अपॉन टी। अब देखो क्या करना है, इसका इससे मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा, टी स्क्वायर, पच्चीस और सोलह कितना हो जाएगा इकतालीस, तो ये हो जाएगा इकतालीस का टी, सही है। टी स्क्वायर की जगह क्या हो जाएगा टू टी स्क्वायर, और यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ आएगा टी स्क्वायर प्लस इकतालीस टी प्लस पच्चीस इंटू सोलह। अब जरा गौर से देखिए, इकतालीस टी से इकतालीस टी कट गया, टू टी स्क्वायर से ये टू टी स्क्वायर कट गया, यहाँ आ गया टी स्क्वायर की वैल्यू पच्चीस इंटू सोलह। तो आपने देखा टी की वैल्यू क्या हो गई, रूट में पच्चीस इंटू सोलह। तो आपने देखा डायरेक्ट ये तरीका यहां पर मैंने आपको सिखाया है।
समझ में आया? ये तो क्या था, ये सिंपल एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनानी थी, लेकिन हमें क्वाड्रेटिक नहीं बनानी है। मैं फिर क्या कह रहा हूं, क्वाड्रेटिक नहीं बनानी। क्यों नहीं बनानी? आपको लास्ट स्टेप ध्यान रखना है, ए का कंपैरिजन ए और बी से हो तो सिंपल सोलह इंटू पच्चीस जो भी रूट है उसका। उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। मैं एक और कराता हूं इसके जैसा सेम एग्जाम्पल, देखना क्या है। इसी क्वेश्चन को अगर मैं ऐसे चेंज कर दूं यहां पर, देखो यहां देखना, अगला क्वेश्चन एक और सेम इसी के जैसा दे रहा हूं और आपको बहुत उम्मीद है कि समझ में आ जाएगा, बस आप टिके रहना। Hard question but easy solution. Thanks sir. आओ, ए, ए और B takes four hours and nine hours more than A and B in what time. यहां मैं कर देता हूं सेकंड Pipe. अब देखो मैंने क्वेश्चन में क्या कहा है, ए, ए तथा बी से चार घंटे ज्यादा लेता है, बी ए तथा बी से नौ घंटे ज्यादा लेता है, तो मुझे बताना है दूसरा Pipe कितनी देर में भरेगा। आपको कुछ नहीं करना, you have to do nothing. आपको क्या करना है, टी की वैल्यू निकाल लीजिए, रूट लगाइए और जो एक्स्ट्रा आवर्स हैं या डे है उनका मल्टीप्लाई। तो नाइन और फोर थर्टी सिक्स, यानी टी की वैल्यू क्या आ गई सिक्स। टी की वैल्यू क्या आ गई सिक्स। तो बी कितना लेगा बच्चों, इस सिक्स से नाइन आवर्स ज्यादा था, यानी सिक्स प्लस नाइन आंसर क्या हो जाएगा आपका पंद्रह घंटे। ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। समझ में आ गया होगा, उम्मीद है क्लियर है। बहुत बढ़िया, कॉन्फिडेंस डेवलप हो रहा है कि नहीं ये बताओ, हो रहा है। अगला क्वेश्चन इससे भी टफ है जो मैं बता रहा था, टेंथ क्वेश्चन, ठीक है। अब मैं लूंगा वो टेंथ क्वेश्चन, बहुत मजेदार क्वेश्चन है, वो तभी आएगा जब आपको ये सॉल्यूशन आ गया है, ठीक है, तभी देखिएगा उस क्वेश्चन को। सबसे अलग देखो, मजा आया कि नहीं? एक इतना लेंदी क्वेश्चन था, हमने उसको चुटकियों में सेकंडों में कर दिया। बस ये ध्यान रखना, पहले नल का पूछा है, दूसरे नल का पूछा है कि कंबाइन का पूछा है। हमेशा जो इससे निकलती है वैल्यू वो कंबाइन निकलती है, ध्यान रखना, कंबाइन वैल्यू निकलती है। अगर ए पूछा है तो जोड़ देना, बी पूछा है तो जोड़ देना। Full confidential sir. चलिए तो लास्ट क्वेश्चन के लिए आप लोग और वेट करिए, एक और क्वेश्चन फिर मैं आपसे विदा लेता हूं, ठीक है। चलिए आवर्स आएगा, मिनट नहीं आएगा, चेक कर लेना। क्वेश्चन नंबर टेन, बहुत मजेदार क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन सीख के गए ना तो आपको मजा आ जाएगा, कल फिर आप आओगे पढ़ने के लिए। मैंने कहा ना टाइम एंड वर्क से भी क्या होता है, क्वाड्रेटिक से करने में टाइम लग जाएगा, लेकिन हाँ भाई लग जाएगा सौरभ, बहुत लग जाएगा। आओ question number tenth of today class, चलिए देखते क्या है। There are three pipes A comma B and C are fitted to a swimming, देखते रहिएगा, to a swimming pool.
First two pipes, first two pipes can fill the pool. ये लास्ट क्वेश्चन है आज का, can fill the pool in the same time is taken by pipe C. Second, sorry, pipe B is 4 hours slower than third, than pipe C and 5 hours faster than pipe A. In what time pipe A will fill the pool? Last question है आज की क्लास का, मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है, देख लीजिए। सौरभ, सब में लगेगा इस टाइप के क्वेश्चन में, टाइम एंड वर्क हो, टाइम एंड डिस्टेंस हो, चाहे हमारा वर्क एंड वेजेस हो, Pipe and Cistern हो, हर जगह। टेंथ क्वेश्चन क्या है मैं बता देता हूं। 3 नल ए बी सी फिटेड हैं एक स्विमिंग पूल से। पहले 2 नल टंकी को उतने समय में भरते हैं जितने समय में Pipe C। अब जो Pipe B है वो क्या है, 4 घंटा स्लोअर है Pipe C से और 5 घंटा फास्टर है Pipe A से। तो हमें बताना है Pipe A कितने समय में भरेगा टंकी को, यानी पूल को। ट्राई करिए, लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन मेंस का क्वेश्चन है, मेंस का, ठीक है। चलिए चलिए 30 सेकंड दे रहा हूं मैं, सॉल्व करिए क्वेश्चन को। किसी का आंसर आया भाई? भाई मजा आ जाएगा इसके सॉल्यूशन में भी। हिंदी बताओ, हिंदी बताई तो भाई कैसे आंसर आएगा, मैं बताऊंगा आपको ही, तो मैं बताऊंगा अगर नहीं आएगा तो। देखो, एक स्विमिंग पूल में 3 Pipe लगे हुए हैं, पहले 2 नल एक साथ उतने समय में टंकी को भरते हैं जितने समय में तीसरा नल यानी सी भरता है, और जो दूसरा नल है वो जो Pipe C है उससे 4 घंटा स्लो है और पहले Pipe से 5 घंटा फास्ट है। तो हमें बताना है फर्स्ट Pipe पूल को कितने समय भरेगा। किसी का आंसर नहीं आया। चलिए फिर, अ, session को एंड करते हैं, सॉल्यूशन कराता हूं मैं। आइए देखिए क्या है क्वेश्चन, सॉल्यूशन इधर देखिएगा बच्चों, ठीक है।
एक ए है, एक बी है और एक सी है। देखिए क्वेश्चन में दो इक्वेशंस आई हैं, ढंग से देखिएगा, क्वेश्चन में दो इक्वेशंस आई हैं, क्या क्या है ये देखो, यहां लिखा हुआ है first two pipes can fill the pool in the same time that is taken by pipe C. यानी ये दो इक्वेशन है, पहली इक्वेशन तो ये है और फिर ये है चार घंटा स्लो है और ये क्या है पांच घंटा फास्ट है। ये ढंग से देखिएगा, 45 स्वाति गौर, ठीक है, चेक करा रहा हूं मैं आंसर, आप वेट एंड वॉच करिए, आपको समझ में आ जाएगा। अब देखो क्वेश्चन क्या है, यहां देख लेते हैं, थोड़ा मैं ऐसे लिख देता हूं, टाइम में क्या इक्वेशन है, ढंग से देखिएगा बच्चों। ए और बी उतना ही समय ले रहे हैं जितना समय कौन ले रहा है, टी। ढंग से समझिएगा, ढंग से, ए और बी उतना ही समय ले रहे हैं जितना समय ले रहा है सी। तो अगर मैं सी का समय टी मान लूं तो ए और बी का समय कितना हो जाएगा, टी हो जाएगा। यहां तक पहले बताओ ये क्लियर है? ढंग से समझना क्वेश्चन को, आप चुटकियों में उड़ा दोगे इस टाइप के क्वेश्चन। कल इसी टाइप के क्वेश्चन कराऊंगा, चार और पांच Pipe वाले। पहले ये समझ लीजिए कि ए और बी का समय अगर टी है तो सी का भी समय कितना होगा, टी होगा। अब सी का समय टी है तो यहां टी लिख दो बच्चों, सही है। आओ देखते हैं फिर क्या कह रहा है। जो Pipe बी है वो इस सी से क्या है, चार घंटा स्लो है। Pipe B is four hour slower than pipe C. Slow का मतलब बच्चों टाइम ज्यादा, तो अगर ये टी ले रहा है तो ये ले लेगा टी प्लस फोर। बहुत अच्छे से समझना, बहुत अच्छे से। और जो Pipe बी है, जो Pipe बी है वो ए से क्या है, पांच घंटा फास्ट है। ये फास्ट है तो ये स्लो हो गया, ये पांच घंटा फास्ट है तो ये पांच घंटा स्लो हो गया, यानी ये फोर में पांच जोड़ देंगे तो ये टी प्लस नाइन आ गया। गर्दा उड़ा देंगे गुरुजी, गुरुजी गर्दा उड़ा देंगे निखिल चौधरी, लेकिन बहुत लेट हो गया है। ढंग से समझिए, देखिए सी का टाइम टी, बी का टाइम टी प्लस फोर और एक से ये फास्टर था तो ये स्लोअर है, तो यहां टी प्लस नाइन हो गया क्योंकि हमने पांच जोड़ दिया। यहां तक क्लियर है क्वेश्चन में? हाँ या ना करके बता देना, क्लियर होगा उम्मीद है। अब क्या करो क्वेश्चन से देखो, क्वेश्चन किसने कितनी चालाकी से बनाया, किसने कितनी चालाकी से बनाया, और ये क्वेश्चन मैंने आपको सिखाया था। अब क्या करो, सी को गायब कर दो जरा क्वेश्चन से, सी को गायब कर दो, सी को गायब कर दो तो देखो क्वेश्चन क्या हो गया। ए, ए और बी से नौ घंटे ज्यादा लेता है, बी ए और बी से चार घंटे ज्यादा लेता है। तो बच्चों टी की वैल्यू सिखाई थी अभी रूट में, नाइन इंटू फोर, टी की वैल्यू क्या आ गई छह, तो ए की वैल्यू क्या आ गई नौ और छह पंद्रह। हो गया answer solve, answer solve. Question का बेसिक ही समझाना था, वो मैंने लास्ट क्वेश्चन में कराया था। आंसर सॉल्व हो गया बच्चों।
अरे समझ में आया कि नहीं आया? हाँ निमेश, बहुत बढ़िया निमेश, कॉन्फिडेंस आ गया तुम्हें और मुझे भी बहुत कॉन्फिडेंस आ गया अगर आप लोगों के समझ में आ गया। जल्दी बताओ भाई, क्लियर है? ओके, सबसे अलग जीवन कुमार, स्वाति गौर, इतना इजी था, इतना ही इजी था, बस बनाना पड़ता है चीज़ों को। कल हम इससे भी टफ क्वेश्चन करेंगे, लेकिन करेंगे कब? जब आप लोग देखते रहोगे आज की तरह वीडियो, नहीं तो फिर जादू हो जाएंगे हम या आप। क्लियर? चलो, मजा आया आज के सेशन में? एक बार कमेंट कर दो सभी लोग, और जिसने लाइक नहीं किया है, जिस जादू ने अभी तक लाइक नहीं किया है वो लाइक कर दे। ये जादू का नाम बढ़िया लग रहा है भाई, कॉम्पिटिटर में है जादू, अब जादू ही नाम रख दूंगा मैं। चलो, उम्मीद है आज का सेशन आपको मजा आया होगा और मुझे भी बहुत मजा आया क्योंकि आप लोग टिके रहे। सर अलजेब्रा की वीडियो क्यों नहीं आ रही? प्रतीक मंडे से आएगी, अभी थोड़ा मैं मैथ्स स्पेशल में बिजी था। आपको लगता होगा कि ये जो कंटेंट बनाने के लिए हमें तीन तीन चार चार घंटे बैठना पड़ता है। यस सर, मस्त सेशन था। चलो भाई, तो उम्मीद है आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा और आप लोग अपने दोस्तों को बताते रहिए करिए भाई। इतने लोगों को क्या करते हैं, इतने लोगों को आप लाइक और डिसलाइक कराते हैं, तो थोड़ा सा एफर्ट हमारे लिए भी लगा दीजिए भाई। यस सर, बढ़िया था आज का सेशन, मज़ा आ गया जादू सर। <laughs> ठीक है भाई, thank you so much जादू सर। और जादू स्टूडेंट्स हैं, कभी भी भग जाते हैं। ठीक है, चलो सर, तो आज का सेशन यहीं तक रखते हैं। कंप्यूटर जी कमेंट पढ़ लें जी, लास्ट कमेंट है, देख लेने दीजिए। साहब Exampass का टेलीग्राम ग्रुप बना दो, वहाँ डाउट होगा तो क्लियर कर लेंगे। ठीक है, मैं आज टेलीग्राम ग्रुप बनवा दूंगा। ठीक है, thank you so much for watching this video. और आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, ऐसे ही मैं आपकी कामना करता हूँ। घर पर अपना ध्यान रखें, अपने माँ बाप का ध्यान रखें, अपने माँ बाप से मेरा प्रणाम कहिएगा सबको। ठीक है, वो मुझे आशीर्वाद दें जिससे मैं भी तरक्की तक करूँ। ठीक है, bye bye, take care, all the best, जय हिंद।